Bihar में एक और पुल गिर गया है। पुल गिरने पर सबसे चौंकाने वाला रिएक्शन RJD की तरफ से आया है और ये होना भी था क्योंकि विपक्ष में है RJD. पूरी घटना के लिए RJD ने नीतीश को माफ कर दिया है और पुल गिरने का पूरा दोष bjp पर मढ़ दिया है। नीतीश को लेकर नरम और bjp पर गर्म होती RJD ने एक बार फिर संकेत दे दिए हैं कि खेला होने वाला है, क्योंकि अब NDA में भी खटपट शुरू हो गई है। असर दिल्ली से Bihar तक दिख रहा है। मोदी सरकार में शामिल जेडीयू के मंत्रियों के सुर बदले बदले दिख रहे हैं, तो पटना में Nitish Kumar bjp से दूरी बना रहे हैं। Nitish Kumar विभागों की एक के बाद एक बैठक कर रहे हैं और इन बैठकों में ना तो दोनों डिप्टी सीएम दिख रहे हैं और ना ही bjp कोटे के मंत्री दिख रहे हैं। जेडीयू कोटे के मंत्री जरूर बैठक में पहुंच रहे हैं, यहां तक कि सांसद भी पहुंच रहे हैं। वहीं जिन सरकारी कार्यक्रमों में जेडीयू के मंत्री जाते हैं, वहां से bjp के नेता दूरी बना लेते हैं। बैनर पोस्टरों पर भी सिर्फ जेडीयू नेताओं की तस्वीरें दिखाई देती हैं और जिन कार्यक्रम में bjp के मंत्री जाते हैं वहां जेडीयू गायब हो जाती है। ऐसे में bjp और जेडीयू के नेताओं की महत्वपूर्ण कार्यक्रमों से दूरी सवालों के घेरे में है और इस तरह की सिचुएशन कई बार देखने को मिली है। कुछ दिनों से तो ये बराबर हो रहा है, मतलब लगातार हो रहा है। ऊपर से Nitish Kumar ने pm modi को खत लिखकर कई डिमांड रख दी है। कहा जा रहा है कि इन डिमांडों के पीछे नीतीश की बड़ी रणनीति है, वो NDA से खुद को दूर कर रहे हैं। तो ऐसे में सवाल कि क्या नीतीश बहुत बड़ा खेल करने की तैयारी कर रहे हैं? Nitish Kumar की इसी गेम प्लान को लेकर आज हम करेंगे बात। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। तो Bihar में NDA की सरकार चुनाव तक चलेगी या फिर एक दो महीने में ही खेला हो जाएगा? वैसे कांग्रेस की तरफ से तो संकेत दिए गए हैं कि मामला दो महीने का ही रह गया है। दो महीने में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव हो जाएंगे, bjp को हार मिलेगी और इसके बाद महाराष्ट्र, Bihar और दिल्ली तीनों ही जगह एक साथ सत्ता बदल जाएगी। और कांग्रेस के दावे से सबसे ज्यादा हलचल Bihar में दिख रही है। वैसे तो अभी Bihar में bjp और जेडीयू के गठबंधन की सरकार चल रही है, लेकिन इन दिनों इस गठबंधन में दरार दिख रही है। सीएम Nitish Kumar और दोनों डिप्टी सीएम जो bjp के कोटे के हैं, उनके बीच दूरियां साफ दिखने लगी हैं, जो Bihar सरकार में उठापटक के बड़े संकेत माने जा रहे हैं। नेताओं के व्यवहार में ये बदलाव सत्ता परिवर्तन की तरफ इशारा कर रहा है। सियासी गलियारे में इस बात की चर्चा ने जोर पकड़ लिया है कि सरकार विधानसभा चुनाव तक चलेगी या पहले ही चुनाव हो जाएंगे या सरकार बदल जाएगी। सरकार बदलने का मतलब है Nitish Kumar पलटी मार जाएंगे। और बड़ी बात यह है कि अभी विधानसभा चुनाव में लगभग एक साल का वक्त बचा है। Nitish Kumar के NDA में आए हुए अभी सात महीने भी नहीं हुए हैं। ऐसे में bjp और जेडीयू के बीच बढ़ती दूरी कई तरह के सवाल खड़े कर रही है। सवाल इस बात पर भी उठ रहे हैं कि क्या दिल्ली की सरकार भी हिलने वाली है। अब ऐसे सवाल अचानक क्यों उठने लगे हैं, इसके लिए आपको पिछले कुछ दिनों में हुए उन कार्यक्रमों के बारे में बताते हैं जिनके बाद से कहा जा रहा है कि Bihar में बड़ा बवाल होना तय माना जा रहा है।
तो 19 सितंबर को पटना के बापू सभागार में कचरा प्रबंधन को लेकर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था। यह सरकारी कार्यक्रम था। राज्यपाल विश्वनाथ आर्लेकर ने इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी। मौके पर विधानसभा अध्यक्ष नंदकिशोर यादव, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और दूसरे उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा मौजूद रहे। नगर विकास मंत्री नितिन नवीन और पूर्व केंद्रीय मंत्री और लोकसभा सांसद रविशंकर प्रसाद भी मौजूद थे। राज्यपाल को छोड़ दें, क्योंकि वो राजनीतिक दल से जुड़े हुए नहीं होते हैं, तो बाकी के जो भी मंत्री या नेता मौजूद थे वो सभी bjp के थे। जेडीयू का कोई मंत्री या नेता नहीं मौजूद था। कायदे से इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Nitish Kumar को भी होना चाहिए था, मगर ऐसा नहीं हुआ। एक और कार्यक्रम इससे पहले हुआ था बिहटा एयरपोर्ट का, लेकिन यहां Nitish Kumar अकेले ही नजर आए। बिहटा में एयरपोर्ट बनाने को लेकर केंद्र सरकार की ओर से हरी झंडी दे दी गई है। bjp और जेडीयू के नेता अलग-अलग इस एयरपोर्ट के निर्माण का क्रेडिट लेने की कोशिश करते नजर आए। bjp और जेडीयू का गठबंधन एक साथ आकर बिहटा के अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट निर्माण का क्रेडिट ले सकते थे, मगर उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी की तरफ से प्रेस रिलीज जारी करके इसका क्रेडिट लिया गया। वहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar अकेले कार्यस्थल का दौरा करके बिहटा एयरपोर्ट निर्माण का क्रेडिट लेते हुए नजर आए। 19 सितंबर को ही सीएम Nitish Kumar ने राज्य में प्रस्तावित और निर्माणाधीन चार एक्सप्रेसवे को लेकर हाई लेवल बैठक बुलाई, जिसमें इस योजना की पूरी जानकारी मुख्यमंत्री Nitish Kumar को दी जानी थी। कहा गया कि Nitish Kumar जल्द से जल्द उन कामों को पूरा करना चाहते हैं जो निर्माणाधीन हैं, ताकि आगामी विधानसभा चुनाव में इसका राजनीतिक माइलेज लिया जा सके। Bihar में पथ निर्माण विभाग के मंत्री डिप्टी सीएम विजय सिन्हा हैं, मगर गौर करने वाली बात यह रही है कि इस समीक्षा बैठक में विभाग के मंत्री और उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ही शामिल नहीं हुए, क्योंकि उन्हें बुलाया ही नहीं गया। इसके अलावा Bihar की कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर Nitish Kumar ने बैठक बुलाई। ये बैठक तो अलग-अलग कारणों के चलते सवालों में आ गई और सबसे पहली बात तो ये कि इस बैठक में भी bjp के कोटे का कोई मंत्री शामिल नहीं हुआ। दोनों डिप्टी सीएम गायब थे। साथ ही डीजीपी और एडीजी के साथ मुख्य सचिव भी गायब होने को तो विपक्ष की तरफ से बड़ा मुद्दा बनाया गया। सवाल किया गया कि जिस विभाग की बैठक थी उसके प्रमुख ही गायब थे। आमतौर पर ऐसी बैठकों में सीएम और डिप्टी सीएम की मौजूदगी रहती है, लेकिन इस बैठक के दौरान ना तो सम्राट चौधरी नजर आए और ना ही विजय सिन्हा नजर आए। तो 21 सितंबर को एक और कार्यक्रम हुआ था। यह सरकारी कार्यक्रम था जिसमें मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने पर्यटन विभाग की योजनाओं की समीक्षा बैठक की थी। Bihar में पर्यटन मंत्री नीतीश मिश्रा हैं, जो bjp के कोटे से मंत्री हैं। अब चौंकाने वाली बात यह रही कि इस समीक्षा बैठक में भी Bihar सरकार के पर्यटन मंत्री नीतीश मिश्रा गायब रहे। वो अपने ही विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री के सामने नहीं बैठे।
तेईस सितंबर को मुख्यमंत्री Nitish Kumar जहानाबाद में कई योजनाओं का उद्घाटन किया और शिलान्यास किया। पटना गया डोभी एनएच तिरासी मार्ग पर स्थित जहानाबाद में निर्माणाधीन आरओबी का निरीक्षण किया, तेजी से निर्माण कार्य पूरा करने का निर्देश दिया और इस दौरान Nitish Kumar ने विभिन्न विभागों के अंतर्गत सत्तावन करोड़ चौदह लाख उनसठ हजार रुपए की योजनाओं का उद्घाटन और पैंसठ करोड़ बासठ लाख चार हजार रुपए की योजनाओं का शिलान्यास किया गया। मगर इस कार्यक्रम में भी दोनों डिप्टी सीएम नहीं दिखे। आमतौर पर पटना से बाहर के कार्यक्रम में सीएम नीतीश के साथ सम्राट चौधरी दिखते हैं। जहानाबाद में सम्राट चौधरी नहीं थे, वहीं दूसरे डिप्टी सीएम विजय सिन्हा लखीसराय में किसी और कार्यक्रम में शामिल रहे। तो ऐसे में अब लोग ही सवाल करने लगे हैं कि क्या Nitish Kumar पलटी मारने की तैयारी कर रहे हैं। नीतीश के बारे में कहा जाता है कि जब वो पलटी मारने की तैयारी करते हैं तो गठबंधन सहयोगियों से दूरी बनाना शुरू कर देते हैं और उससे भी बड़ी बात मौन धारण कर लेते हैं और इसके संकेत पिछले चार पांच दिन से मिलने लगे हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या bjp Nitish Kumar को पलटी मारने से रोक पाएगी या फिर एक बार फिर Nitish Kumar पलटी मार जाएंगे। bjp और जेडीयू के बीच आई इस दरार को RJD भी देख रही है, इसलिए उसने नीतीश को लेकर दोहरी नीति अपनाना शुरू कर दिया है। एक तरफ Nitish Kumar पर तेजस्वी यादव सवाल उठा रहे हैं, तो वहीं RJD प्रवक्ता शक्ति यादव ने नीतीश के पाला बदलने का संकेत देना शुरू कर दिया है। उन्होंने पुल का स्पैन गिरने की घटना पर बयान देते हुए इस भ्रष्टाचार के लिए bjp को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि Nitish Kumar बेमेल गठबंधन में हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि Bihar में जल्दी ही कुछ बड़ा होने वाला है, नीतीश पलटी मारने वाले हैं एक महीने में या दो महीने में, लेकिन ये तय माना जा रहा है कि नीतीश इसी साल पलटी मारने वाले हैं। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, मुझे कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए db live. नमस्कार।